इस पुराने वायर स्प्रिंग सूफा में अब वो बात नहीं रही है ना? आप इस पर कुशंज यानी गर्णियां रकर रकर ठक चोके हैं लेकिन आराम का नाम हो निशान नहीं और अब आलम ये है कि आप तो गुस्सा भी आने लगा है तो दोस्तो उठिये वहां से और बैठिये बे मिसाल नए एर लाउंज पर पेहाद आराम ताइक और सुविधा जनक सोफा, लाउंजर, रिक्लाइनर और फोल्ड आउट बैट सभी कुछ एक में दोस्तो ये इतना बढ़ी है कि यकीन करना मुश्किल है आप खोदी देख लीजिए न, बस जेट प्रोपल्शन पंप को प्लगिन कीजिए और तीन मिनट से भी कम वक्त में एर लाउंज पूल कर बन जाएगा एक फुल साइच सोफा जो आपके घर के किसी भी कमरे में समा जाएगा फिर इसे अनफोल कीजिए और फॉरन पाईए एक लाजवाब, आराम दाय, एर मैट्रेस जो आपके महमानों का भी दिल उभा लेगा या फिर इसे फ्लिप कीजिए और ये बन जाएगा एक रिकलाइनर, जिस पर किसी खास के साथ बैट कर आपको मुवी भी और खास लगेगी आकर क्या जरूरत है दोस्तो, अपने पुराने वायर स्प्रिंग से भरे किसी डब्बे पर लेटने की, जबकि आप हवा पर सोने का मज़ा उठा सकते हैं बस इसमें अपनी जरूरत के मताबिक हवा भरिये और एर लाउंज सराउंड सस्पेंशन टेकनोलोजी आपके शरीर को यू उठा देगी कि आपको लगेगा जैसे आप बादनों के उपर लेटे हैं दोस्तो आम सोफा हिलाना हो तो पूरी सेना की जरूरत पड़ सकती है, दिवारें तक तूट जाती है और कमर की तो हालती खराब हो जाती है लेकिन एर लाउंज को हिलाना तो बहुत ही आसान है, कोई बच्चा भी हिला सकता है इसे क्योंकि इसका वज़न 10 किलोग्राम से भी कम होता है इस सफते महमान आने वाले हैं, तो देखिए, एर लाउंज से हवा निकालिए, इससे रोल कीजिए और किसी दूसरे कमरे में ले जाकर फिर से फोला दीजिए ये इतना आसान और आराम दायक है कि हो सकता है कि आपके महमान जाने का नाम ही न ले दोस्तो एर लाउंज आपको इसलिए भी और ज्यादा पसंद आएगा क्योंकि ये केट टेस्टेट और पेलो फाइट अप्रूफ्ट है और जब नन्ने मुन्हे इस पर कूट कूट कर ठक जाएंगे तो यही उन्हें बहुत आराम की नीन भी देगा कुछ बड़े बच्चे जो खेलते कम और उचलते ज्यादा है एर लाउंज उनके वजन को भी आसानी से संभाल सकता है और अगर खेलते खेलते इस पर कुछ गिर भी जाए तो भी परेशान मत हो ये बस जरा सा गीला कपड़ा और सब कुछ साफ और चब खेल पूरा हो जाए तो एर लाउंज को जहां चाहें वहां रख दीजिए ये बेहत अराम दायक, सुविधा जनक और मजबूत है ये देखें दोस्तो, ये खिलाडी अपने स्पाइस के साथ इसके उपर उचल रहे हैं पर एर लाउंज को कोई फर्क नहीं पड़ रहा यहां तक कि हमने इसे ट्रक के पीछे बांथ कर उपर खाबर रास्ते के उपर भी घसीटा आपने देखा दोस्तो, मसबूती का इस से बड़ा सरबूत और क्या हो सकता है वैसे तो आम सोफे की कीमत होती है तक्रीबन 30,000 रुपए और एर बेड मिलता है 25,000 रुपए का इसके साथ आपको मिलेगा ये बेव मिसाल जेट प्रपल्शन पंप जिससे आप एर लांज को सिर्फ तीन मिनट में ही पुला कर इसके आराम का लुद्व कहीं भी उठा सकते हैं एक अतिरिक्त बूनस के तहट हम आपको देंगे ये हैंडी ट्रावल एंड स्टोरेज बैग जिससे आप इसे घर पर भी आराम से रख सकेंगे और सफर में भी अपने साथ ले जा सकेंगे लेकिन चल्दी कीजिए ये कीमत ज़्यादा दिन नहीं रहने वाली तो फौरन आउडर कीजिए